What's up guys, मेरा नाम है रविशंकर और स्वागत है आपका मेरे चैनल ravi blogs tech में। तो गाइज samsung ने फाइनली लॉन्च कर दिया है अपना 8K TV। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ आपको उस 8K TV की फुल फीचर्स और क्या क्या प्राइस और सभी technology क्या क्या ये यूज़ करती है इन डिटेल। तो गाइज वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिएगा और चैनल पे आप नए आए हैं तो चैनल को subscribe कर दीजिए, साथ में बेल आइकन दाब दीजिए ताकि आपको पता चले मैं नए वीडियो के बारे में, क्योंकि मैं ऐसे लेटेस्ट technology अपडेट्स रोज़ लाता रहता हूँ, इसीलिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं गाइस। तो गाइस बात करते हैं samsung की इस 8K TV के बारे में। तो गाइस जैसा मैं बता दूं आपको कि अभी प्रेजेंटली मार्केट में 4K TV चल रहा है, तो ये 8K TV जो अभी आया है वो 4K TV का 4 गुना है, मतलब कि 4 टाइम ज़्यादा बड़ा है उसका रेजोल्यूशन। मान लीजिए 4K TV इतना बड़ा है तो ये 8K TV उसके 4 टाइम ज़्यादा बड़ा है, इतना बड़ा। तो ये बहुत प्रॉफिट है। और आप जो नॉर्मली यूज़ करते हैं अपने फ़ोन में या फिर अपने लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में जो फुल HD resolution है 1080p, उससे 16 टाइम ज़्यादा रेजोल्यूशन है इसका 8K TV का। तो वो बहुत ही अच्छा samsung पहला है ऐसा कंपनी जो लेकर आए मार्केट में 8K TV। तो इसके बात करते हैं अभी technology के। तो आप जैसा अभी देख सकते हैं, आप कैमरा अगर शूट करते होंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आप जानते होंगे 4K camera के बारे में। तो कैमरा 4K तक शूट कर सकता है। ऐसे कैमरा हैं जो 8K resolution में शूट करते हैं, पर वो बहुत ही महंगे हैं या फिर मिलते नहीं हैं जल्दी। पर तो 8K content नहीं है, आपको 4K video मिल जाएगी, मतलब 4 कोई मूवी मिल जाएगी 4K में, कोई मूवी या फिर कोई वीडियो आपको 4K content में मिल जाएगी, तो वो आप 4K devices में चला सकते हैं, 4K TV में चला सकते हैं। पर अगर यहाँ पे हम देखें तो ये 8K TV है, तो आप सोच रहे होंगे कि 8K video कहाँ से आएगा, 8K movie कैसे आएगा, तो सारा पैसा वेस्ट हो जाएगा, मतलब 8K का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो मैं बता दूंगा इस 8K इसमें samsung वाला एक नया technology इम्प्लीमेंट किया है, जिसमें आप अगर 4K content चला रहे हैं या फिर फुल HD content चला रहे हैं या फिर कोई भी कंटेंट चला रहे हैं जो 8K resolution नहीं है या फिर 8K video वो अगर नहीं है, तो ऑटोमेटिकली वो उसको अपस्केल करेगा। मतलब कि वो नॉर्मल कंटेंट फुल HD या फिर जो भी कंटेंट वीडियो को 8K के फॉर्मेट में कर देगा, उसको थोड़ा अंदर में ऑप्टिमाइज़ हो जाएगा। वैसा उन लोगों का सॉफ्टवेयर है, अंदर में ऑप्टिमाइज़ हो जाएगा और वो 8K content बन जाएगा। नॉर्मल वीडियो जो टीवी में चलेगा वो 8K में चलेगा, मतलब कि ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर में अंदर में वो अच्छा बन जाएगा। तो ऐसे ऐसे ये technology यूज़ कर रहे हैं samsung वाले अपने 8K TVs में। तो गाइज़ मैं इसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स के बारे में बात करूं तो samsung ने यूज़र एक्सपीरियंस को, मतलब कि अपने यूज़र्स को अच्छा एक्सपीरियंस करने के लिए इसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड की है जो कुछ बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत अच्छी है। जैसे कि आपको इसमें जो आपको रिजोल्यूशन में आपको 13 मिलियन पिक्सल्स मिलते हैं और आपको इसमें no gap wall mount system मिलता है। मतलब आप अभी अपने वॉल में इंस्टॉल कर सकते हैं इस टीवी को, वॉल में इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद आपको नो गैप, मतलब गैप देखने को नहीं मिलेगा आपको। जैसे दीवार में आप लगा रहे हो, इधर आप ऐसे दीवार में लगा रहे हो तो आप टीवी के आपको गैप ज़्यादा दिखने को नहीं मिलेगा, ताकि आपको बहुत अच्छा दिखे। और वायरिंग सिस्टम, आप नॉर्मली कोई टीवी लगाते हैं तो आपको वायरिंग सिस्टम में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो इसमें वायर सिर्फ एक ही वायर रहेगा जो डायरेक्ट टीवी के बॉक्स से कनेक्टेड होगा, और वो भी वायर ट्रांसपेरेंट टाइप का रहेगा, तो आपको एक ही वायर जा रहा है, बेसिकली कुछ वायर नहीं दिखेगा। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो गाइज़ अभी मैंने आपको बता दिया ये कैसे technology काम करती है फुल डिटेल में। और अगर आपको अभी भी कोई क्वेश्चन है इस टीवी के बारे में तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उसके बारे में पूरा डिटेल बता दूंगा। तो बढ़ते हैं आगे इसके साइजेस के बारे में। तो मैं बता दूं अभी samsung ने इसको डिफरेंट डिफरेंट साइज़ में लॉन्च किया है। जो पहला साइज़ है वो 65 इंच है, उसके बाद 75 इंच का साइज़ है, उसके बाद 82 इंच का और उसके बाद 98 इंच का। तो बेसिकली फोर साइजेस में लॉन्च किया गया है इस टीवी को अभी प्रेजेंटली। और जो आपको जो प्राइस मैं बता दूं तो आप खरीद सकते हैं अभी मार्केट में, अभी मतलब कि ऐसा नहीं है कि अभी लॉन्च होने वाला है, लॉन्च हो चुका है, आप खरीद सकते हैं जो जो प्राइसेस बताया गया है उसमें। तो 65 इंच जो सबसे छोटा है इस 4K TV 8K TVs में, तो 65 इंच का अभी तक प्राइस नहीं बताया गया है। शुरू हो रहा है प्राइस अभी जो आप खरीद सकते हैं वो है 75 इंच से। तो 75 इंच का जो है वो है 11 लैक्स का है, और आपको जो 82 इंच का जो है वो है 26 लैक्स, और जो 98 इंच का है वो है 60 लैक्स का। तो गाइस सोच सकते हैं आप 60 लैक्स, मतलब कि आप 60 लैक्स में तो एक घर खरीद सकते हैं, अपना फ्लैट खरीद सकते हैं 60 लाख में। तो आपको 60 लाख में एक टीवी मिल रहा है, बस एक टीवी। पर मैं बता दूंगा इस टीवी आप <coughs> सॉरी गाइस, टीवी को आप कोई भी samsung के स्टोर्स में जाके आप यूज़ कर सकते हैं, मतलब एक्सपीरियंस ले सकते हैं इस 8K TV का। तो एक्सपीरियंस काफ़ी वर्थ है इस मनी, मतलब 60 लाख आपका वेस्ट नहीं जाएगा, ये मनी का वर्थ है, आप इतना पे कर रहे हैं उसके लायक है ये 60 लाख। तो उम्मीद करता हूँ गाइस वीडियो पसंद आए। वीडियो बस इतना ही, और वीडियो को लाइक कीजिएगा वीडियो पसंद आए तो, और अगर आपको कोई क्वेश्चन है या फिर कोई सजेशन है तो कमेंट कीजिएगा। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे लेटेस्ट technology की अपडेट्स लाते रहता हूँ। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय।